साथियों नमस्कार आज हम लोग चर्चा करेंगे मानाव चेतना का वर्तमान संकत कॉसेस आप डिस्ट्रोक्षन ऑफ यूमन कॉंसेस्नेस मानव चेतना के जो और दूद्धपन करता है जैतना के विकास में मानवी व्यक्तित्य के विकास में कोन-कोन से ऐसा कारक है जो उसके और रोद दॉशन हम लोग आज विस्तार से चर्चा करेंगे तो साथियों आप पूरी के पूरी वीडियो में बने रहें ताकि आप पूरी उसके एक एक पॉक्ष जो चेतना के अप्स्ट्रेकल्स है और अउरोधक है उस अउरोधक दत्नों को हम लोग जान सके और समझ सके हुआ ह्यूमन कॉन्सस्नेस सबसे पहले समझते हम लोग चेतना चेतना जो चैतन्यता सचीवता और शजकता कि जो हमारे मस्तिस्त की उस अतल घहरायों में एक द्वार की तरह एक खिड़की की तरह या यूं कर सकते एक च्रोके की तरह हमारे अंदर जो ज़र रही है ज़रने क कि तरह वो हमारी चैतन्यता हमारी जेतना है अंग्रेजी में इसी को कॉंसस्निस कहते हैं कॉन और सायर से मिलके रूप में देखता है तो इसे हमने चेतना के रूप में चर्चा किये चेतना के बारे में इसे पूरों के वीडियों भी हमने विस्तार से चर्चा किये हैं आप उस वीडियों को हमारे चैनल में जा करके एक बार अवलोकन कर शकते हैं इसे संबंदित और भी अन्य वीडियो है मन औरोग के बारे में आचार पंडिस राम सर्मा जी ने कहा है कि मानसीक रोग और कुछ नहीं, कुछली, मसली, रोंदी हो भी हमारी भावनाए है जो हमारे अत्रिक्ति इच्छाएं होती है, अत्रिक्त कामनाएं होती हैं, वो कामनाएं और इच्छाएं ही जब उसे दबा दी जाती है, उसे रोग दी जाती है, तो वही कालांतर में एक मानसीक रोग की रोग मेरे सामने उभर के सामने आता है वीविन प्रकार के मांसिक रोग जैसे समाज में बढ़ती वी हिंसा के वजए से अपराध, आतंग और आत्मत्या, यह सारे एक सारे जो उत्पन हो रहा है, यह सारे मांसिक रोग, उत्पन करने के पिछे कारण भी है और ये मांसिक रोग जो मनश्यों को एंदर ही अंदर क्या इसे खा जाते हैं किड़े की तरह प्रक्ष्यात मनुवए ज्यानिक कार्ल जुंग के अनुसार मांसिक क्रियों के अरुदक तरह हमारी मांसिक विचार धाराएं प्रवाहित हो रही है उसको यदि किसी तरह से कोई रोकता है वो है क्या इसके लिए ने तीन पक्षमत कुंता है नकरात्मक चिंतन निगेटी ठिं चेतना के विकास मारे विक्तित को विक्षित होने नहीं दिया देताइए हमारी जो feeling जो है वैसे कहा गया है कि इनसान जो बनता हो अपने भावनाओं से अपने फिल्म की वस्तु को किसी कार्य को कि स्थाहर। उस कुआ अगर को करने से बेक्तिकंद्र का इसी feeling है good feeling है या bad feeling है यदि good feeling है मित्रों तो जहां रखना वह आपकारी आपके लिए बना हुआ है नकरातमक शंकल्प भी विलिंग नगेती विलिंग उड़ी है हम किसी कारे को करते हैं पहले ना से करते हैं करें हैं कोई जिजित नहीं कोई भी कारे को नकरातमक भाव से सुन उतना यह भी हमारे मांसी फ्रियाओं के आ Почему हम उसके अगला δ Assassco aven कर देते हैं उसकी अनंत जो दर्वाजे हमारे चीतना के उस चीतना के उस दर्वाजे को उस खिल्खी को हम लुत्या करते हैं जरोके को बंद करते हैं चेतना की विकास की संभावनाय मुर्ष जीवन में बदाबता है। इस चैतन्यता को और भी कौन से ऐसा पक्ष है जो अवरोधाक होते हैं, जो इसको रोकने में काराक होता है, उन कारकों को देखते हैं। लेकिन इसको देखने से पहले उसकी मनवय ज्यानिक द्रिश्टि कोन से हम जरायश्ट में प्रकाश डाले कि मानव चेतना की कोन कोन से ऐसे औरोधाक है। इसमें से महतुकुन बिंदोग बारे में हम चर्चा करने वाले हैं, जैसे समबर वन जो है समाजिक मुल्यों में दूसरा अशुरक्षा, तीसरा है अर्शफल्ता, फैल्यूर। बदलता हुआ पारिवारिक वातवरन, धर्म, विश्वास, कमी, भ्रष्टा, चार्प और शंकर्शात्मक समाजिक प्रतिमार, हम इसके बारे में एक एक करके चर्चा करते हैं। सबसे पहले समाजिक मुल्यो बदली भी है। वे अलग है। अब समाजिक वेल्यू का मतलब यहां क्या है समाजिक जो मुल्य जो है वे अलग अलग दृष्टी कोन से है। समाज में किसको महत्व दिया जा रहा है। इसको महत्व कोन-कोन से पक्षक रखा जा रहा है। क्या यहां पे केवल धन संपदा ह कर्किर की चीत्ना काधि तक तक नहीं हो शकता है प्रतिष्थटा और बिना प्रकार की प्रेशर के बैपी श्वतन पर होका कारे को नहीं तो समाजिक मूले जो बदल रहा है चाहे परिवारिक द्रिष्टिकोन सुली जी आप एकट परिवार से बेक्ति निकल कर गेर मलब जो बेक्ति जो हमारे जो बड़ा परिवार है जिस परिवार में दादा, दादी, माता, पीता, भाई, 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 बहन, चाचा ताओ जो एक साथ रहता है वहां से निकल कर बेक्ति एकल परिवार में रहता है तो यह भी एक Сमाजिक, प्तिमान, समाजिक मुल्य है, जिस मुल्यों की इसमें अरहास हुई है, जहां भी हम खुछ सिखते थे, जिसमें चाहे तो वो सम्मान और शाकार की भाव दोनों की अरहास हुआ है उसमें, कि समाज में प्रम्पुजे खुतिर ने कहा है समाज यह दिकिसी प्रकार का Ghraan लाय उसका दो ही कारण है एक है भड़ों को शम्मान नहीं मिला और छोटों प्यार नहीं मिला सम्मान और प्यार प्रेम यह दूरों का अभावी समाजिक मुल्यों में परिवर्तन का मुल्कारत है यह जाकार और सम्मान बेक्ति की जीवन में आ जाए तो हमारा शमाजिक मुल्यों समाज में केवल पैसे पर भी रुपी यह क्या है चाहता है कि मानवी अष्दित्य है या उसके अंदर की इमानदारी है , उसके अंदर की ब्योखारी जीओन है इसकी वियुक्ति कम किरता है तो तो हमें ध्यान पढ़ेगा अपनी चीतना की विकास के शामाजिक मुल्यों में जो परिवर्ता लाया है उसको अपनी विखतिगर जीवन में अपनी शामाजिक सब्सक्राइब नमर दूसरा है इंशे क्योंहिक कि ज इन शेक्यूरीटी जो इनसी की सेजिडी कि है ये महत्वपून है कि छेतना के आलने दक है दुल मिदेखी blacks स्ब्सक्राइब में हुली है जिवन के प्रत्यपक्षुमें देखिये पट्टी चाहिक कि तुंब अबाद की रूप में हो चाहे किसी प्रकार के और भी परिवार अबाद के रूप में देखा जाएं कि जो जितने भी हमारे सामने जो समस्या इस समय उभर के सामने आ रहा है यह भी हमारे अर्शुरक्षा का एक खाराल है तो जब ते बैक्ति शुरक्षित नहीं होगा अपने आपको शुरक्षित फिल नहीं कर सकता तो बैक्ति का अंदर का जो इनर पावर विक्सित कैसा होगा बैक्ति कुंद हो जाता है बैक्ति की सोचने और समझने की विचार धाराय तब ही प्रस्वूटित होती है जब बैक्ति श्वत्नत्र हो करके free of mind, कुछ चिंतन करता है कुछ सोचता है को creativity पैदा करता है वैसे प्रम्पुजी गुर्दीन ने कहा है कि असफलता के वल यह सिद्ध्र करते की सफलता का प्रयास पूरे मन से नहीं किया गया अब बेक्ति इस असफलता को किस द्रिष्टी कौन से लेता है ये महत्व होना है अगर बेक्ति असफलता को असफलता के भाव से लेता है तो उसके निश्चीत्तों से चेतना औरूद हो जाती है लेकिन यदि इस असफलता को अगर कहता है कि एक असफलता मेरे अगली सफलता क यह एक पाठ है एक पाठ सिखा जाती हमारी अर्षफलता गर विघ्ति इस द्रिष्टी कौन से लेता है तो बित्ती अपने बित्त का विकास करता है तो उससे भी किया एक जो मिरासा के जो भावाता है वे उनके चीतना को औरूत करता है लेकिन हमें प्रयास यह होनी चाहिए कि अस्फलता से सीखना चाहिए चाहिए और शिक करके आगे बढ़निया का प्रयास करना जिना कि अस्फलता में झूंध उक्रिजय क क्योंकि रत्ति द्क के जीवन का कारिया प्रत् 2 गला अलग अलग देश और लक्ष शोता है अललग काड़्य को प्रापर कहत लोरिख्या बड़ी बड़ी होता है इसलिए अस्थालता से हारना नहीं चाहिए बलकि आगे बड़ना चेतना को विक्सित करने का प्रयास करना चीए क्योंकि यहां पर पूरी होती है चौधा है बदलता हुआ पारिवारी हुआता हुआ हमारा जो चेंजिंग फैमिली इन्वायर्मेंट जो है जो इन्वायर्मेंट जो पहले कर जो हमारा जो एक शामू परिवार में बड़ा परिवार जो हमारा था जो ग्रूप फैमिली था वो ज्यादा प्रशंता और खुश बहुत सारा इस्ट्रेश तनाव और चुंता आने घर कर गया क्योंकि छोटा बच्चा जो अपने डादा दादी और परिवार के अन्य लोग जो सीखता था भी परिवारिक प्रत्मान सब कुछ नश्टू गया मित्रों ये भी एक हुरोदाख है बच्चे जिसे सीख पाता था बच्चे दादा दादी के गोई में बैट करके जो कहानिया और जो शिक्षाप्रद ब्योहार जो सीख पाते थे बच्चे आज उससे बनचीत है आज केवल टेली विजन टीवी मोबाई केवल इसमें ही वित्त जीतना जितनी विक्षित को नीचे विकास की दर्द इफ्रेंट है तो मैं चाहिए कि प्रवाद मुल्यों को भी हमें बनाया रखना चाहिए जिससे चेकना का सहीं विकास हो सके और विक्षित होकर के आगे अपने चीवल लक्षबूँ प्राप्त कर शके धर्म में सब्सक्राइब करता है और उसे आत्म कल्यान के वह प्रेड़ करता है क्योंकि धर्म वह है जो विक्ति खुद को इस लोग और लोग दोनों मोखों में जो कल्यानकारी हो वहीं धर्म है धर्म को हम संप्रदाय की रूप में बाढ़ चुके रहे वास्तित तक धर्म तो यह है जो आपने अत्मा की साथ अपने आस पास पुरे बतापरंद की कल्यान की जो भावा सोचता है अपने साथ दूतरों की कल्यान की भाव जो सोचता है तो इसकी पती वेक्ती का विश्वास कम हो गया है फिल्द मेश कि टे अपने our exposed की काला करना प्डर दोष्रों के बारे में सौसटा ही नहीं है हुद आखिbahn महत्वपूल कमी जो जो आई हो यह इसे भी हमें सुचना पड़े ईसे इसले इस सोगाउल होता सकर कि दर्म हमारे आत्मा की सबस्कित थे वहां पर किसी प्रकार का सिकुडन किसी प्रकार की कमी नहीं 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 चाहिए वो खुळा हुआ रहना चीए कुस्वे की तरह मुस्कुडाते बोना चीए कि नंबर चटा है भेश्टाचार करप्षन आज समाज की प्रत्तिक वर्द प्रत्तिक जगह पे किया ये करप्षन की पीले जो है वो ऐसा हम गुज गया है जिब एती को पता ही ने चलता तुस्कूरी की रूप में मिलावट पोरी की रूप में या गलत भासन बाजी की कि इसी भी रूप में देखिया समाज में जहन उत्रफ दिखाई पर शुप इस समुझत की वहाव से वेक्ति को आविमितना पड़ेगा समाज में विक्सित होना पड़ेगा गश्टा चार रूपी इस जो दीमा खाय जो समाज को अंदर ही अंदर खा रहे है इसको नश्ट क करके अपनी चितना को बेक्तिगर चितना और समाजिक चितना और राश चितना का भी इसमें विकास्ता भी संभव है कि शेवन नमबर जो है संखर शात्मक समाजिक प्रतिमार समाज में आगे बढ़ने के लिए को होता है हमारे पास्की समाज में बढ़ रहें तो बढ़ते समाज में जो का नगे बढ़ता है जिसने केकडा कएते है केकड़े रेखे होंगे केकड़े कार रही होता है जब एक एकड़ आगे बढ़ता है तो दूपिक ने उसकी पैर को पढ़कर नीची खील देता है ये प्रवत्ति जो बैक्ति को समाज में आगे बढ़ने था और बैक्ति थक आगर कर गिर जाता है बैक्ति का कमड टूक जाता है इससे बैक्ति के अंदर की वह निरासा की भाव यूंसे आगे बढ़ने का बढ़ने का प्रियास करना चाहिए जिससे हमारा संक्रश्रात्मक समाजिक प्रतिमान हमें आगे के और आगे बढ़हें कि ईयृ कि इट जो मानुवी चेतना को क्यों भिंसीत करकर में garden करें योग में मानव चेतना के जो और अग cycli?」 पतंदिरे ने जो मधपुन étant कहिए अभिद्या शिता राग्वेशा अधिन्यव effectivement अभिद्या स्मिता राग्वेश और अध्निवेश यह पांच जिशे स्जों पंच-क्ले भायद बारें कहा गया है अनित्या शूची दूखात्म नासू नित्या सूची शुकात्म ख्यातिर अविद्या जो अनित्य में जो अपवित्र में और जो दूख में और जो आत्मे में भी नित पवित्र शूख और आत्मभाव की अन्मभूति करता है वह अविध्या है जो है नहीं उसे बिक्ति होने का भान करता है जैसे अंधिरे में आप जा रहे हैं पैर में कहीं रस्ती लग गया तो आपको लग रहा है कोई साफ ने पकर लिए तो यह जो भाव जो भान जो होता है इसी के नाम अविध्या है जो नहीं है उसे भी होने का जहां असर्त्य है उसे सत्य करूप में श्विकार कर लेना जो अपवित्र है उसे पवित्र माल लेना इसको अविध्या कहा गया है इसे चेतना अवरुद होती है और दूसरा नंबर है असंति है अश्मिता गहिंए रिक दर्षण सक्प्यु रिक आत्म अश्मिता है दो ढूस दीश्टा और दिस्य है ड्रिक शक्ति और दर्षण शक्ति इन दोनों का एक रूप से हो जाना इसको अस्मिता है अर्था उहका और कर शेवाऊ मैं ही कर शक्ता हूं दुसरा लग यह पो अश्का पैस्मिता है मैं कर शक्ता हूं मेरे पास है कि मैं पन्रोना ठीक है अपने अस्तित्तों को बनाए रखने के लिए लेकिन जब मैं बढ़ता है अभूकार का रूप लेता है अगर आत्मक्ता में आजाती है, अगर ये अस्विता शात्रिता क्यों रागे बढ़ता है, अहम ब्रम्हास में की भाव आता है, तो ये कल्यान कारे हो शक्ता है, इसको बदलने की आउशकता है, नमबर तीसरा है, राब, सुखा, नुसई, रागा, ऐसा महर्शे पतंजली ने कहा है, जो सुख की प्रतिती के पीछे रहने वाला है, वो राग है, सारे आमोध और प्रमोध जिसमें ब्रति लगा रहता है, ये मेरा है, सब कुछ मेरा है, गर, परिवार, समाल, मोटर, गर, सा मेट कर रखता है, यो जो पकड़ कर रखने की जो प्रक्रिया है, ये राग है, लगाओ जिसे कहते हैंने सब्दों, इससे चेतना विक्सित नहीं होती, बेक्ति को इससे मुक्त बोला पड़ता है, अगला दी गई है, दुख, वेश, दुखा, नुसई, द्वीशा, दुख द्वेश अर्था जिसको करने से हमेंके बेटी को कष्ट मिलता रहता है, जिसको हम लोग इश्या द्वीश कहते हैं, अगर उसके पास है, तो मेरे पास क्योंने, ये भी दुख का कारत है, तो प्रतिक क्रिया के पीछे बेटी कहीं ने कहीं, वो दुख ही उसमें ढून लेत करता है, चाहिक इतनों सुखी वस्कुल हो वहाँ पे, तो दुख की प्रतिती हर जगा होता है, और इक्ष्टा द्वेश को परमपुत जिगोदिव ने कहा है, ये तो एक ऐसे कीड़े हैं, कपड़े के कीड़े हैं, जो क्या करता है, उसको अंदर ये अंदर कहा कार डालता है, घुन की जरातर है, जो लकड़ी कहा है, अंदर अंदर पुरे खोपले कर देता है, वैसे देश मालवी वित्तिक्त को मालवी अस्तिक्त कहार वो लश्ट कर देता है, चेतना को कुंद कर देती है, और रूद कर देता है, और अंतिन जो है, वो है अभिनिवेश, श्वरस मुडू की भाति विवेक सिर्पूर्षो Small summit क्या जाताया और है कि वरने की त्रक्रिया मृट्विय मृत्य तर्थी जो की साथ स्वत्व स 다음 कि में आज हो कल हमें जाना की विप्ति के अंदर ग्या अभिनिवीश का मतलब होता है मृत्तियू का भाय महत्तपुन जो कि हमारे जेतना के और उधक है पुझ्यकृद्यों ने जो आत्वुत तत्वुत की साधना बताया कि प्रती दीन सुभा का समय एक मेहा जन्म और गात्री हमारे जन्म और मरन की बीच की युगती वो तो यूगती है तो इसको जीना अगर यह बेक्ती जीता है तो समझे वही सच्चा योगी है और वो चेतना नंबर जो सूत्र है तो इस तीस नंबर की सूत्र में भी जो बात कहें गई है वो व्याधिस्त्यान संसय प्रमाद आलश ध्रांती दर्शन अलब्द भूनिकत अनवस्तित तत्वाने चित विक्षे पास्ते अंतराया यह जो तत्व बताये गए जो नौन यह अंतराय है यह इससे भी हमारी चेत्ना गरे है। चेत्ना में रुखावटे आती है व्याधि जो कष्ट यह होता है शरीर उन्द्री और मन चित में किसी प्रकार का जो भूगत पन हो जाए वो हमाए ब्याधि जो स्त्यान दिया गया है अकर्मन्यता साध्नों में प्रवित्र ना होने की जो भाव है उस्त्यान है और संसय संदेह जिसे कहते हैं प्रतेकार में संदेह थोना कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा प्रमार्ग किसी कारे को कहा है उसका अवहिलना करना तालते रहना जिसे बे परवाह करतें जिससे लापारवाह सब्द से हम लोग जानते हैं कि नेष्ट है आलस्य तमोगुण की आधिकता है मुख सी काले में लगता नहीं पड़ा रहता रहता है अविंद्रि Давай सईयोग बिस्यों के साथ के हमेशा सबना रहे लों इसके अंदर चितमे वेराइत का अभाव होता है उसे ब़ी लगत थो री सपॉलिष्यों के पीछे क्या है लगा रहता है तो उता रहता है अध्यांति नच्छन भांति दर्शन घांदी दर्शन खहा गया है किसी वस्तु क्या है उसके विप्रित्थ को घांथी मतलब गलत सूच रहल गलत देख लेनगा जहां पर उसको तो कि सफलता मिलनी ज्याוכ het मिनना शरूरो हो जाता है कि मिध्या भ्यान कर सब्सक्राइब मिध्थया ज्यान कर सकते इसक्रांति भड़्य दर्शें इसयों करें कि अलब्हों निकत्ष हो टुक्राप्ट नहीं इक्ता नमें और जहां करदा को द enamel इसने से ब्येक्तिक को आगे बढ़ना पड़ता है उसको आगे चलना पड़ता है जिसे व्यक्तित से दोख विकास होता है जेतना ब्श्रीथ होती है यहां पर अगला जो महत्रपूरे शमस्या का जो मर्म बिंदु समस्या का जो मर्मूल है वो हमारा अहम है मनोवज्ञानिक द्रिश्टिकोर से एकर देख पा रहे हैं इसको तो हमारा अहम भावज होता है जो एक और बेक्ती को आत्मा के उच्टा स्ट्र से अलग करता है तिस अहम भाव को तिरुईद करना होगा प्रक्यात मनोवज्ञानिक यूंने कहा है कि अहम की विक्रिती पर विचार करते वे ठीक ही कहते तिकार्व मानभी जेत्ना समग्र से कटी वी अपनी आत्मा सहीं मानावता में अपना संबल्द को बैठती है तो इस अहम को हमें ध्यान रखना पड़ेगा कि हमारा अंकार इतना निक्सितना हो जाए जो रावन की तरह हो जाए जो मैं मैं करके तहाँ पूरी की पूरी अपने और वल्स का नास कर दिया वित्रो यहां दखना पड़ेगा अहां की भाव को हमें वैसे उसे शकरात्मक द्रिष्टी कौन से शकरात्मक रहने का मतलब जिसे हम जो शत्र, रज, और तम दुर्शाक्रिक्ता के भाव से हमारे सास एता हम चिदाननदो हम तब्त्हुमसी शीवो हम सचिदाननदो हम यह अहम भाव जो साथवित्मा विक्ति को शमादी कूव ले जाता है और चेतना फिल् właści चेतन अचेतन और अचारशने सब्सक्परु शेतनि के हैं सुपर्चेतन दो मन की अधिया प्रिष्ट घुर antic कि ऐसके बारे मबात कुछ और सुपारीश लेकि उसकी प्रवित्ती मूल प्रवित्ती जो है मात्रत तेवल प्रिष्टा से भरतु है जी इस्वर की समतुल्य कहे गए जो ब्यक्ति कि चेतना को परमातम में चेतना के और उखित कर देता है। सवामी अत्रण बिखाया कि जब तक व्यक्ति है आध्यात्म के आधर्शकुन, इस जीवन का हमारा जो अंतिम पर्णाम अंतिम लक्षे, और मातम अभ्रम प्रज्यानम प्रम्भ कहा गया है। उपनिष्टों की जो वानी है जब व्यक्ति उसको आत्मसाथ नहीं करेगा तब तक कहा है उसके मांसिक तनाव और कुंधाओं के इस्थायुक्चारिकों संभाव नहीं और जब तर व्यक्ति की जीवन का चरम लक्ष शुखवार और इंद्री भोग रहेगा मांसिक थोड़ा से अपने से हटकर थोड़ा समाज थोड़ा व्यक्ति थोड़ा राष्ट इसके लिए व्यक्ति को सुचना जिससे व्यक्ति का चीतना जो है कीवल व्यक्ति कर चीतना से हटकर की वो समाजी और राष्टी चीतना की और आगे बढ़ सकता है इससे चीतना विक्षित एक चेतना के वल्षूर्थ के उपने ही वीजाए में अगर बेक्ति सोसता है तो चेतना इससे हमारी और होती है साथियों इसकी साथ साथ हमारा आज कर सब्जेक्ट हम यहीं पर विराम देते हैं मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छी लगी होगी तो आप इसे लाइक सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि आपको हमारे आने वाली और पहुत सारी वीडियोस हैं अगर आपको अच्छी लिखिन कैसे आपको लगा धन्यवाद और वाश्कार आपको अच्छी लिए